नमस्कार, आप देख रहे हैं news 24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। बता दें आपको, पासवान समाज ने कहा था, खुली चुनौती दिया था कि आज का ही दिन रहेगा जो पटना में देखने को मिलेगा, यानी कि chirag paswan के खिलाफ जिस तरीके से रैली निकाला गया है उसी बीच बड़ा खबर निकल करके सामने आ रहा है। यानी कि जिस पासवान समाज ने सरकार बनाया, जिसे जीत दिलाया, आज उसी पर देखने को जिस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाने जा रहे हैं कि कैसे लाठी चार्ज हो रहा है और उसमें ना महिला सुरक्षित है, ना पुरुष सुरक्षित है, ना बच्चे सुरक्षित है। हमारे साथ इस वक्त दो सहयोगी हैं बातचीत करने के लिए, विकास और नंदन। तो चलिए एक एक करके जानकारी लेते हैं और आप तक पहुंचाते हैं कि आखिर मामला क्या हुआ जो वहां पे लाठियां चल गई हैं। विकास, जिस तरीके से पासवान समाज रैली निकालते हैं और उसी बीच लाठी चलती है, जो सरकार को जीत दिलाया है वही सरकार आज लाठी चलवा रही है, क्या कहना चाहिएगा?
देखिए, शर्म की बात है, दुर्भाग्य की बात है कि ये बिहार सरकार है और इस बिहार में हम लोग हैं।
हम्म।
हम क्यों हैं यहाँ, हमें खुद को समझ में नहीं आता है। आखिरकार सरकार चाहती क्या है, nitishkumar क्या चाहते हैं, chirag paswan क्या चाहते हैं, ये किसी को समझ में नहीं आ रहा है। और जब अपनी ही चुनी हुई सरकार से अगर हम अपना हक मांगने आए तो हमारी ही चुनी हुई सरकार हमें मुंह को बंद करवाने के लिए पुलिस को आगे कर देती है।
हम्म।
क्या बच्चे, क्या महिलाएं, क्या पुरुष, जो भी आए पुलिस के डंडे में, पुलिस के डंडा सबको देख लिया।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
और ये सब कुछ होता रहा पटना के सड़कों पर, ये सब कुछ होता रहा विधानसभा से सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी पर, जहां पर nitishkumar चाय कॉफी पी रहे थे विधानसभा में बैठकर, तो वहीं से एक किलोमीटर की दूरी पर बिहार पुलिस जो है वो लाठियां भाज रही थी।
दूरी पर। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
आखिरकार आज जो ये लाठियां उठी, आज जो ये लाठियां चली, किसके इशारे पर चली, इसका आखिरकार इशारा किसने दिया कि जो 25 तारीख को ऐलान हुआ है विधानसभा घेराव का, उससे पहले आप लाठियां भांज दीजिए कि लोग डर जाए, दोबारा सड़क पर न उतरे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ऐसा नहीं होने वाला है बिहार में।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हक की लड़ाई है यहाँ पासवान समाज की, और अपना हक लेने के लिए वो दोबारा क्या बार बार सड़क पर उतरेंगे और बार बार सरकार को चेताएंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिस तरीके से आज nitishkumar की पुलिस ने लाठियां भाजा, वो देखकर साफ तौर पे लग रहा था कि पुलिस को ट्रेनिंग नहीं दी गई है।
चेताएंगे, बिल्कुल। बिल्कुल।
पुलिस को सीधा-सीधा आदेश दिया गया था कि जो भी आ जाए, जहां भी आपको दिखे वहां मारिए।
उसे बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
ये वही बीजेपी की सरकार है जो बीजेपी पर कुछ दिन पहले महागठबंधन लाठी भाजी थी, तो यही नेता, यही सम्राट चौधरी कह रहे थे कि पुलिस को कुछ नहीं सिखाया गया है, पुलिस को बताया जाता है कि पैरों के घुटने के नीचे मारना है, उससे ऊपर नहीं मारना है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन आज जो तस्वीर निकलकर सामने आई, वही पुलिस फिर से किसके इशारे पर इस तरीके से लाठी चला रही थी, आज सम्राट चौधरी को जवाब देना होगा।
हम्म।
आज विजय सिन्हा को जवाब देना होगा, क्योंकि कल के दिन जब आप पर लाठी चला था तो आप सड़क पर बैठकर हाथ तौबा कर रहे थे तो सब कुछ ठीक था।
बिल्कुल। बिल्कुल। बैठ के बिल्कुल। हम्म।
जब महागठबंधन के नेता जो हैं वो विधानसभा में बैठे हुए थे, तो आज जब आप बैठे हुए हैं और नेता कोई सड़क पर नहीं उतरे थे, नेता अपनी मांगों को लेकर सड़क पर नहीं उतरे थे, आम पब्लिक अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरा था, पासवान समाज के लोग सड़क पर उतरे हुए थे, जो जनता आपको वोट दी है वो सड़क पर उतरे हुए थे, अपना हक ही तो मांग रहे थे ना।
हम्म। हम्म। नहीं हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, जो जनता उन्हें जीत दिलाई है। हम्म। बिल्कुल।
आपने उनका जिस तरीके से वोट ले लिया, जिस तरीके से इस्तेमाल किया और उसके बाद अब उनकी हकमारी की जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
दफादार चौकीदार आज तक पासवान समाज बनते आ रहे हैं, उसमें आपने बदलाव कर दिया और सीधा सीधा उनकी हकमारी कर दी।
बिल्कुल। हम्म।
कई और ऐसे नियम है जिसमें सिर्फ पासवान समाज को और अति पिछड़ा समाज को आना चाहिए था, तो उसमें आपने कई जातियों को जोड़ दिया और उनकी हकमारी कर ली।
हम्म। बिल्कुल।
तो भाई वो क्या मांग रहे हैं?
हम्म।
अपना हक ही तो मांग रहे हैं।
हक ही तो मांग रहे हैं, बिल्कुल विकास।
तो हक मांगने के लिए अगर बिहार में कोई सड़क पर उतरेगा तो आप उनको लाठी चार्ज करेंगे।
बिल्कुल, इस तरीके का मार, बिल्कुल बिल्कुल।
आपकी पुलिस इस तरीके से, जिस तरीके से हम तस्वीर दिखा रहे हैं, इस तरीके से भगा भगा कर मारेगी क्या?
हम्म।
और ये सब कुछ राजधानी में होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
अगर जिला में होता तो हम समझ जाते कि ठीक है जिला में हो रहा है, लेकिन राजधानी है ये।
हम्म। बिल्कुल, पटना पटना में ये घटना हो रहा है, बिल्कुल।
राजधानी में जब आपकी पुलिस इस तरीके से हरकत करेगी तो जिला में आपकी पुलिस क्या करती होगी?
हम्म।
जिला में तो इन्हें दिन दहाड़े टांग देती होगी जिस तरीके से राजधानी में हुआ।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
अगर ये कोई वीडियो हमें कोई दूसरा व्यक्ति भेजता तो हम समझ सकते थे कि ऐसा नहीं हो सकता है, लेकिन जो हमने आंखों देखी देखा तो हम कैसे विश्वास न करें?
बिल्कुल बिल्कुल। कैसे विश्वास करें?
हम क्यों ना माने कि nitishkumar की पुलिस इतनी बेशर्म हो गई है nitishkumar के इशारा पर कि वो कुछ भी हद तक जा सकती है अपनी सिर्फ नौकरी बचाने के लिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये तक पुलिस नहीं देखी कि इसमें इनके भी बच्चे हो सकते हैं, आज इनका हकमारी हो रहा है, कल आपका हकमारी होगा, तो आवाज उठाने के लिए यही लोग आएंगे और कोई नहीं आएगा।
बच्चे हो सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
आप वर्दी में हैं, आप नहीं आ सकते हैं, ये चीज समझनी होगी।
बिल्कुल।
थोड़ा सा यहाँ पर संवेदनशील जो है पुलिस को भी बनना होगा, लेकिन इस तरीके से जिस तरीके से लाठियां बरसाई जा रही थी, आंखों में देखकर आपको आंसू आ जाएगा कि ये वही nitishkumar है, ये वही सम्राट चौधरी है और ये वही chirag paswan है जो पासवान समाज के सबसे बड़ा नेता होने का दम भरते हैं और उनके समाज के लोगों को इस तरीके से पहले तो गुंडे पीटते थे तो वो आवाज उठा रहे थे कि chirag paswan बचा ले, लेकिन अब तो chirag paswan खुद पीटवा रहे हैं कि आओ हम तुम्हें पीटेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। पीटेंगे।
तो अब क्या करे बेचारे, किसके पास जाए, ये समझ में नहीं आता अब।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। नंदन, आपके पास आते हैं, जिस तरीके से जो रैली निकालनी थी आज वो निकल गई है, पटना में निकालनी थी, पासवान समाज निकालने वाले थे और आप देख सकते हैं कि वीडियो में किस तरीके से उन्हें पीटा जा रहा है, क्या कहना चाहिएगा?
देखिए, हमने कहा ना कि बिहार, बिहार में आपका स्वागत है।
यहाँ बिहार में लोग धरना देते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं और चाहते हैं कि हमारी मांग सरकार तक पहुंचे, भले ही आप पूरा मत करिए लेकिन हमारी बात सरकार तक पहुंचे।
बिल्कुल।
सरकार तक पहुंचती है बात, लेकिन परिणाम क्या निकलता है? परिणाम ये निकलता है कि उन पर लाठियां चल जाती है।
हम्म।
हम वहां पर उपस्थित थे, वहां पर जिस तरीके का दृश्य था बहुत ही भयानक दृश्य था। वहां पर एक लो, लोग थे, वहां पर भारी जुटान था, वो लोग आए अपनी मांग को मांग रहे थे और साथ में कुछ लोगों से हमने बातचीत भी की। उनका यही कहना था कि हमें chirag paswan, nitishkumar, नरेंद्र मोदी किसी से कोई आपत्ति नहीं है, हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अगर बात करें लेकिन अगर बात करें उनकी जिन्हें हमने बनाया है, जो हमारे समाज से आते हैं, तो वो हमारी बात क्यों नहीं सुन रहे हैं।
हम्म।
कल भी हमने किया था, परसों भी लगातार वो लोग कहते आ रहे थे, आंखों से आंसू उनके निकल रहे थे कि हमें चिराग से उम्मीद थी, हमें नीतीश से उम्मीद नहीं, खत्म हो चुकी थी, लेकिन चिराग से तो उम्मीद थी। नब्बे से लेकर अब तक, नब्बे से लेकर अब तक हम सिर्फ एक ही बात दोहराते दोहराते आ, मतलब कि साल गिन लीजिए नब्बे से अब तक बड़े हो गए, रिटायर हो गए, मौत हो गई कुछ लोगों की, मतलब समझिए कंटिन्यूअसली ये चीज चलता आ रहा है, किसी को कोई लेना देना नहीं है। दफादार चौकीदार की बात करें तो आज से नहीं सालों से ही अपनी मांग को रख रहे हैं, लेकिन पूरी नहीं हो रही थी।
हम्म। हम्म।
इन्हें लगा कि चलो अच्छा पूरी नहीं हो रही तो हमारे समाज का नेता जब उनके हाथ में कुछ पावर आएगा तब वो देखेंगे।
हम्म।
chirag paswan के हाथ में पावर आता है, chirag paswan के हाथ में केंद्र और राज्य दोनों है, वहां पर पावर का आप किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं कि आपके कम्युनिटी के लोग जाकर पहले वार्निंग करते हैं कि भैया आप हमारी मांग को पूरी करिए, आराम से शांतिपूर्ण हड़ताल करते हैं, धरना देते हैं, बात आप नहीं सुनते हैं, थोड़े से एग्रेसिव होते हैं कि आप हमारी बात सुनिए, आपको हमने बनाया है, फिर भी उन्हें नहीं देखा जाता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
उस समय वो अपने शादियों की तस्वीर साझा कर रहे थे, खुशियां मना रहे थे, फिर ये वार्निंग देते हैं कि अब हम घेराव करेंगे, अब हम प्रोटेस्ट करेंगे, फिर भी कोई बात नहीं, क्योंकि सरकार को पता था, जिनके हाथ में सारा दारोमदार है, उनको पता था कि आखिरी चांस, आखिरी मौका यही रहेगा कि हम लाठी चलवा देंगे, ये आखिरी पॉइंट है, इसके बाद तो कोई कुछ करेगा नहीं। आज का उन्होंने दिन दिया था, आज वो प्रोटेस्ट करने निकले, प्रोटेस्ट किया उन्होंने, प्रदर्शन किया उन्होंने, क्या निकला अंजाम? वही जो बिहार के एक फाइनल चैप्टर में होता है, एक आखिरी पाठ्यक्रम में ये चीज होती है, वही आज हुआ कि इन पर लाठियां चल गई।
हम्म। हम्म।
और लाठियां जिस तरीके से चली है, पीठ पर, हाथ पर, पैर पर, जो सामने आया वहीं पर मार दो। अगर लाठी चलाने का, अगर लाठी चलाने का जो एक नियम होता है, लाठी चार्ज का मतलब जान लेना नहीं होता, अगर लाठी चलाने का नियम पुलिसकर्मियों को, प्रशासन को, बिहार के प्रशासन को पता होता तो पिछले साल यही जुलाई का महीना था, पिछले साल यही जुलाई का महीना था जब लाठी चली थी, तब एक बीजेपी कार्यकर्ता की जान भी गई थी।
बिल्कुल।
अगर लाठी चलाने आपको आता तो आप इस तरीके से लाठी नहीं चलाते कि लोगों की जान चली जाती। अभी जिस तरीके से लाठी चली है वो दिखता है कि आपके अंदर जो एग्रेशन है, जो घर को लेकर गुस्सा है, जो बाहर को लेकर गुस्सा, वो सारा गुस्सा आप किसी एक आम नागरिक पर उतार रहे हैं। अगर आपको मांग नहीं रखनी है तो आप आकर दो मिनट का वीडियो बनाकर बोल दीजिए कि आपकी बातें हम नहीं सुनेंगे, आपकी कम्युनिटी से हमें मतलब नहीं है, आपको ना उनके काम से मतलब है, ना आपके खुद संसदीय क्षेत्र में जो हो रहा है उससे मतलब है। तो chirag paswan जी से हम अनुरोध करके थक गए हैं। आज का दिन था कि चलो लाठी चार्ज नहीं होगा, ऊपर से आदेश नहीं आएगा कि लाठी चार्ज हो, एक बड़े नेता सामने आ जाते, आकर बोलते कि हाँ हमें आ, उन्होंने भेजा है, आपकी बातों को हम रखेंगे।
हम्म।
कोई नहीं आया। गर्दनी बाग की अगर हम बात करें तो वहां पर हमने लाखों खबरें की हैं। वहां पर अगर ज्यादा दिन तक, अगर सौ दिन हो जाते थे तो एक ना एक प्रवक्ता आ जाते थे, बीजेपी के राजद के प्रवक्ता आकर बोलते थे कि आपकी बातें हम सुनेंगे। लेकिन यहां पर क्या, कोई आ नहीं रहा है, किसी को मतलब नहीं है, क्या हो रहा है, लाठियां चल रही है। तो बिहार स्वागत है हमारे बिहार में। इस बिहार में ऐसा ही होता है कि अगर आप अपनी मांग को रखते हैं तो आप पर लाठियां चल जाएगी, अगर आप अपनी मांग को रखते हैं तो लाठी से मार के आपकी जान ले ली जाएगी। अगर आप अपनी मांग को रखते हैं तो मांग तो पूरी होगी नहीं, एक महीने दो महीने प्रोटेस्ट करते रहिए, तीसरे महीने आप खुद भूल जाएंगे कि हम यहाँ पर बैठे क्यों, क्योंकि पैसे तो आपके भी खत्म हो रहे हैं प्रोटेस्ट करने में। बिहार के तमाम अड़तीस जिलों से चलकर लोग यहाँ पर आते हैं करने के लिए प्रदर्शन, कोई बात नहीं सुन रहा है। chirag paswan की बात करें, बिहार में जो हो रहा है, पटना में जो हो रहा है, हाजीपुर में जो हो रहा है, वहां से chirag paswan के कान में शायद तेल गया हुआ है, लेकिन बाहर के राज्यों में जो हो रहा है वहां वो जा रहे हैं, वहां वो सांत्वना दे रहे हैं कि हाँ हम हैं, हम केंद्र के सरकार हैं, हम आपकी मदद करेंगे। लेकिन आपके बिहार में क्या हो रहा है, आपके संसदीय क्षेत्र में क्या हो रहा है, वहां पर आप नहीं आ रहे हैं। आपकी मंशा क्या है, क्या आप चाहते हैं, वो सिर्फ आप ही जाने कि आखिर हमारे मन में क्या है, हमारे दिल में क्या है, हमें किसकी मदद करनी है, किसकी नहीं करनी है। आपकी कम्युनिटी के लोग यहाँ पर, आपके संसदीय क्षेत्र में आपके समाज के लोग को मारा जा रहा है, उन्हें पीटा जा रहा है, लड़कियों को छेड़ा जा रहा है, बुजुर्गों को मारा जा रहा है, और आपके राजधानी में, आपके बिहार के राजधानी में आपके समाज के लोगों को डंडे से मारा जा रहा है प्रशासन द्वारा, लेकिन आपको मतलब नहीं है। अगर आप सरकार में रहते, अगर आप सरकार में नहीं रहते अभी, अगर आपके हाथ में कोई गद्दी नहीं रहती, अभी लोकसभा इलेक्शन होने में दो महीने बाकी रहते, तो हम लिख कर देते कि आप आते सामने, आप खुद पैदल चलकर आते और बोलते कि नहीं इनके साथ गलत हो रहा है।
हम्म।
लेकिन लोकसभा चुनाव बीत गया, हम सांसद बन गए, हम केंद्रीय मंत्री बन गए, अब हमारा कोई कुछ कर नहीं सकता है। क्योंकि अगर बात करें विधानसभा इलेक्शन को, तो विधानसभा इलेक्शन से भी हमारा कोई लेना देना है नहीं। nitishkumar के नेतृत्व में हम लड़ रहे हैं, हमें क्या कुछ मतलब है नहीं कि हमारे किसी पासवान समाज पर लाठी चले, क्योंकि अब आपके हाथ में वैसा कुछ है नहीं, आपको जो चाहिए था वो आपको मिल चुका है। तो हमारे मुंह से अगर ऐसा कुछ निकल रहा है तो हमें बात मत करिए कि हम ऐसा कुछ बोले।
हम्म।
आपसे उम्मीदें हैं लोगों को, अभी भी उम्मीद है। परसों के दिन को अगर देख के चले तो परसों जो घेराव वो करने वाले हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा।
हम्म।
आज जो हुआ वो ट्रेलर समझिए, वो एक फिल्म होगी। हो सकता है कि आपके प्रशासन की तरफ से यह भी आज्ञा मिल जाए कि लाठी चलाइए, जान ले लीजिए जाकर, क्योंकि आप यही जानते हैं, आप सामने आकर तो बोल नहीं रहे हैं कि क्या मांग है, आपको तो इतना भी नहीं पता है कि आखिर उनकी मांग क्या है। कल बोलते बोलते अगर हम किसी का, किसी से बातचीत करते हैं, किसी दफादार से, तो वो रो देते हैं कि हमें इनसे उम्मीद थी, अब ये भी हमारी बातें नहीं सुन रहे हैं और हमें बुरा लगता है, तो सोचिए उन पर क्या बीतती होगी। उनकी बात जब आपके कान तक नहीं जा पा रही तो आपसे और लोग उम्मीद भी क्या करें।
बिल्कुल बिल्कुल। विकास, आपके पास आते हैं और ये जानकारी लेते हैं कि जिस तरीके से आज जो ये हुआ है, यानी कि जो जिस तरीके से लाठी से मारा जा रहा है और chirag paswan आज भी, आज भी चुप हैं, तो क्या लगता है आपको जिस तरीके से देखिए कि पासवान समाज का ये कहना था कि हम रैली निकालेंगे, तो क्या वाकई chirag paswan इससे नाराज हैं, क्या कुछ है?
देखिए मधुबाला, आज जो तस्वीर निकलकर सामने आई पटना से, वो तस्वीर साफ बयां कर रही है कि 25 तारीख को जो विधानसभा का घेराव होना है उसकी तस्वीर क्या निकलकर सामने आएगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आज जो बिहार में देखने को मिला वो पिक्चर का ट्रेलर था, पूरा पिक्चर जो है 25 तारीख को देखने को मिलेगा।
बिल्कुल।
ठीक है, आपने लाठियां बरसाकर आवाज कुचलने का कोशिश किया, लेकिन आप लाठी नहीं बरसा सकते थे।
हम्म।
शांतिपूर्ण मार्च निकाला जा रहा था, वो मार्च निकालते एक रास्ता उन्होंने तय किया था, उस रास्ते से चले जाते।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आपका विधानसभा तो घेराव करने नहीं जा रहे थे ना आज, आज तो वो मार्च निकाले हुए थे।
नहीं करना, बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या अब संविधान के तहत ही, जिस संविधान की दुहाई खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हम छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं, उस संविधान में तो लिखा गया है ना कि सभी को बोलने का हक है, सभी को हर राइट्स दिया गया है पहनने का, सबको अपना मांग रखने का हक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, सबको राइट्स दिया गया है। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
उसी में एक ये भी हक है कि हम अगर हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है तो हम अपनी आवाज को उठाएंगे, हम हड़ताल करेंगे, हम प्रदर्शन करेंगे।
हम्म। बिल्कुल करेंगे।
तो जब वो कर रहे हैं, विधानसभा घेराव करते तब हमें पता था कि वहां 144 लागू है, हम वहां नहीं जा सकते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन यहां 144 लागू था क्या, जो इस तरीके से आपने लाठी बरसा दिया?
जो इस तरीके से जो लाठी चलता है। हम्म।
तो किस राइट के तहत आपने लाठी बरसा दिया भाई?
बिल्कुल।
वो तो जा रहे थे, मार्च शांतिपूर्ण तरीके से निकाल के अपनी मांगों को रखते हुए जा रहे थे, तो आपने लाठी क्यों बरसाया?
बिल्कुल बिल्कुल। वो तो वापस जा रहे थे। हम्म।
आपने लाठी इसलिए बरसाया क्योंकि आपको पता है कि अगर आज इनकी आवाज को नहीं कुचलेंगे तो 25 तारीख को इससे दुगने के तादाद में पटना में लोग दिखेंगे।
हम्म हम्म। पटना में लोग दिखेंगे, बिल्कुल बिल्कुल।
आज इनकी आवाज को कुचल दो, आज इन्हें डरा दो कि 25 तारीख को ये पटना आने का नाम तक न ले। और यही साजिश के तहत यहाँ पे सरकार साजिश की है, यहाँ पे और कोई साजिश नहीं किया है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
यहाँ पे सरकार साजिश करके लोगों को मार खिलवाई है पुलिस से कि लोग डर जाए और दोबारा 25 को ना आए, कि ये शांतिपूर्ण तरीके से विधानसभा में कुर्सी तोड़े।
हम्म। ना आए वापस। हम्म।
जो ये कर रहे हैं कुर्सी तोड़ने का ही काम कर रहे हैं, कुर्सी पर बैठकर चाय कॉफी पीकर जनता का सेवा नहीं कर रहे हैं, जनता के पैसा बर्बाद कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
यहाँ पर बिहार में nitishkumar बर्बाद कर रहे हैं पीएम मोदी या chirag paswan के इशारे पर, दिल्ली में खुद वो बैठकर बर्बाद कर रहे हैं।
हम्म। बैठ के, बिल्कुल बिल्कुल।
इतना सब कुछ हो रहा है बिहार में, इतना सब कुछ आपके पासवान के साथ हो रहा है और आप दिल्ली से एक बार भी आए पटना नहीं आए।
बिल्कुल।
अरे आप हाजीपुर नहीं जाते, पटना में आकर एक पीसी करके आप जानकारी ही दे देते।
बिल्कुल।
ठीक है, आप बहुत बिजी हैं, आपको मणिपुर जाने का टाइम मिल गया था क्योंकि आपका जो प्रदेश अध्यक्ष है उनकी सेहत खराब चल रही है, उसे देखने के लिए।
बिल्कुल।
लेकिन यहाँ पूरा पासवान समाज की सेहत खराब चल रही है तो उसका आपको कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन मणिपुर का दिख गया।
तो उसका आपको कोई बिल्कुल।
धन्यवाद है आपका कि आप मणिपुर तो कम से कम पहुंचे, बिहार ना पहुंचे तो कोई बात नहीं, लेकिन ये बिहार फिर आपको दोबारा संसद भवन पहुंचने नहीं देगा।
पहुंचे, बिल्कुल। नहीं पहुंचाने देगा, बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, एक बार जनता से गलती हो गया, आपको संसद भवन पहुंचा दिया, आपको केंद्रीय मंत्री बना दिया, लेकिन दोबारा अगर आप इसी तरीके से काम करते रह गए और जनता के पास जाएंगे तो जनता आपकी ओर देखेगी भी नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आज जो लोग कह रहे हैं ना चिराग भैया चिराग भैया हमारे सब कुछ है, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, आज जो आप गाड़ी पर खड़े होकर बोनट पर जो हाथ हिलाते हैं और आपसे 200 लोग हाथ मिलाने के लिए तैयार रहते हैं, कल के दिन एक कुत्ता तक नहीं रहेगा आपसे हाथ मिलाने के लिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तब आपको पता चलेगा कि आखिरकार आपने बिहार को किस राह पर ले गए, बिहार का आपने कैसे विकास किया कि एक एक आदमी आपसे नाता तोड़ लिया।
किस राह पर ले गए। हम्म।
और इसकी शुरुआत हो गई है मधुबाला, ये chirag paswan और उनकी पार्टी को समझना होगा, इसकी शुरुआत हो गई है।
बिल्कुल। आज के बाद से और काफी कुछ देखने को मिल सकता है।
और आज जिस तरीके से nitishkumar पासवान समाज पर लाठी चलवाए हैं, जिस तरीके से पिटवाए हैं, इससे आप पासवान समाज को दबा नहीं सकते।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल नहीं।
इससे उनके अंदर और गुस्सा पैदा होगा, इससे उनके अंदर और भावना पैदा होगा कि ये वही सरकार है, ये वही chirag paswan है जिन्हें सांसद बनाने के लिए chirag paswan सिर्फ 5 सीट ही नहीं, हर एक सीट पर प्रचार करने गए और हर एक सीट के अति पिछड़ा समाज से लेकर राजपूत समाज तक इन्हें वोट कर दिया कि ठीक है chirag paswan आए हैं तो गलती हो गई हमसे, बहुत बड़ी गलती हो गई कि हम लोग chirag paswan के बात में आ गए और अपनी मांग को लेकर सड़क पर उतर गए।
हम्म हम्म। बिल्कुल। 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 हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। सड़क पर उतर गए।
लेकिन जिस तरीके से पासवान समाज पर आज लाठी चली है, चुप नहीं रहेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
हाँ, आज ठीक है एक कदम पीछे हट गए, लेकिन कल यानी कि 25 तारीख को इससे दुगने के संख्या में आके सड़कों पर उतर के ये जरूर दिखाएंगे और सरकार को चेताएंगे कि मांग को पूरा कीजिए और नहीं तो तख्त हिला देंगे।
हम्म। हम्म। कीजिए। बिल्कुल बिल्कुल। नंदन, आपके पास आते हैं और ये पूछना चाहते हैं कि जिस तरीके से आज जो पासवान समाज के साथ जो हुआ है, जिस तरीके से लाठियां चली हैं, वाकई chirag paswan आखिर पासवान समाज के पीछे क्यों नहीं जा रहे हैं, क्यों नहीं उनका दर्द समझ पा रहे हैं?
देखिए, हमने कहा ना कि हो सकता है chirag paswan भूल गए हो कि हम बिहार के हैं भी, इसीलिए उन्हें बॉम्बे जाने का समय है, उन्हें मणिपुर जाने का समय है, उन्हें दिल्ली जाने का समय है, लेकिन उन्हें बिहार आने का समय उनके पास नहीं है।
हम्म। हम्म।
हम दिल से मानते हैं chirag paswan को कि बहुत ही बेहतरीन वो नेता है, बहुत ही बेहतरीन वो इंसान है, लेकिन अभी जो उनकी परिस्थिति बनी हुई है वो पता नहीं कौन से दिशा में गई हुई है।
हम्म।
क्योंकि अगर आप देख कर चलिएगा, प्रोटेस्ट की बात करें, प्रदर्शन की बात करें, तो लगातार पासवान समाज प्रदर्शन कर रही है, लगातार पासवान समाज वार्निंग दे रही है, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है।
बिल्कुल। हम्म। कोई नहीं है।
chirag paswan एक ऐसा नाम जिन जिसने इतिहास रचा था कुछ ही महीने पहले, और उस इतिहास रचने के बाद लोगों को उम्मीदें हुई थी कि आज वो chirag paswan जीता, आज वो chirag paswan जीत कर ये किया, chirag paswan सांसद बना केंद्रीय।
हम्म। हम्म।
जिस chirag paswan की चर्चा हो रही है, जिस chirag paswan को मद्देनजर रखकर लोग चल रहे हैं, बिहार को सबसे ज्यादा उम्मीदें थी chirag paswan से।
हम्म। बिल्कुल।
बिहार को इसलिए उम्मीद है क्योंकि बिहार को आज तक chirag paswan जैसा नेता नहीं मिला था। भले ही सांसद हो, लेकिन बिहार को लेकर आवाज तो उठाते हैं सांसद, सांसद भवन में उनके सांसद। इस बात को लेकर लोगों के मन में था, खास करके उस समाज को लेकर जिस समाज को निगलेक्ट किया जा रहा था, उन्हें लगा कि चलो अब हमारा नेता बना है, अब हम रामविलास के मध्य ये नक्शे कदम पर चलने वाला नेता है, अब उनका पुत्र उनकी भूमिका अदा करेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन नहीं, अभी भी वही चीज हो रहा है, वो अपने पिता की भूमिका पर तो नहीं चल रहे हैं, वो अपने चाचा के मार्गदर्शन पर चल रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और ये बहुत ही विकास ने कहा ना कि इस बार तो आप सांसद बन गए, अगर ऐसा ही रहा तो कोई आपसे हाथ मिलाने को तैयार नहीं होगा, ना ही आप सांसद भवन पहुंच पाएंगे।
बिल्कुल।
अगर यही स्थिति रही तो आखिर में हम इतना ही कहेंगे chirag paswan से लोगों को जो उम्मीदें हैं वो निन्यानवे प्रतिशत कम हो चुकी है। एक प्रतिशत यही तीन चार दिनों में पता चल जाएगा कि आपकी जो कम्युनिटी है वही आपको वोट करेगी आगे चलकर या नहीं करेगी।
बिल्कुल।
हर कुछ आपके हाथ में है।
बिल्कुल, तो जैसा कि आपने सुना, इस वक्त पटना से निकल करके बड़ी खबर सामने आ रही है, यानी कि पासवान समाज जो रैलियां निकाले थे आज पटना में और उसी बीच बड़ा हादसा हो जाता है, यानी कि उन पर लाठियां चलती है और जिस तरीके से ये जो लाठियां चल रही है ये कहीं ना कहीं 25 तारीख को देखने को जरूर मिलेगी कि आखिर क्या कुछ पासवान समाज आगे करने वाले हैं, क्या कुछ देखना होगा। आखिर chirag paswan पासवान समाज के लिए, पासवान समाज के होकर के भी और पासवान समाज के लिए एक्टिव नहीं हो रहे हैं, तो ये काफी उनके लिए बुरा चीज सामने आ रहा है। बाकी देखना दिलचस्प होगा कि 25 तारीख को क्या कुछ होता है। तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, धन्यवाद।